कि डिसिजन मेकिंग की पंदरा गलतियां 15 मिस्टेक सब डिसिजन मेकिंग बिहेवरियल बायसेंज में आज हम बात करेंगे लॉस एवर्जन तो लॉस एवर्जन क्या चीज होती है हम लॉस से डरते हैं बेल्कुल उसको अवाइट करना चाहते हैं दोस्तों मैं इसमें आगे बात करूं उससे पहले में आपको इंफांप कर दूं कि जिरो लॉस ऑप्षिन ट्रेड में अभी बहुत बड़ा ओफर चल रहा है कभी यहां पर ट्रिपल नाइन से कम की कूर्स नहीं होते थे आज आपको 299-499 की कूर्स अवलेबल है बेंक निप्टी और ऑप्षिन ट्र स्कूर्ण को लाइस निचाते हैं कि लॉस वर्जन में क्या होगा कि हम लॉस से ड़ते हैं हम चाहते हैं कि लॉस होना जाएक कभी-कभी बातचीत होती है न तो हमने करना अगर लॉस को लेकिज आपको नेगेटिव एटिटीटूड है या आपके अंदर जो खोभ है इस ची हुआ है अगर हम इसको accept कर लेंगे न तो simply बात क्या होगी कि मैं 100 खरीदता हूं और उसमें 3 रूपेंस 4 रूपेंस का stop loss लगा देता हूं 300 400 का loss होता है और हम बोलते हो कि ठीक एक trade करता हूं इतना stop loss होता है मुझे कोई परिशान ही नहीं मतलब जैसे आपने loss को accept किया तो क्या होने लगा कि आपको loss तो control हो गया लेकिन आपके profit को stretch होने का मौका में लिए तो अगर समझो आपने कोई position बनानी एक लाग रुपए के share आपने खरीद के रख लिया या आपने Bitcoin खरीद के रख लिया या आपने gold या silver को short करके रख दिया और अचानक से opposite direction में movement आने लगा तो आपको जब 23,000 का loss हो रहा था किसे नहीं का loss बुक कर ले लॉस तो चाहिए ही नहीं तो 3000 से loss बढ़ते-बढ़ते 10,000 हो गया अब जब आप इस दंदल में फच जाते हो तो उस करके आपका loss बढ़ता चला जाता है उसका सबसे बड़ा कारण समझी है कि जिस चीज को मैं स्विकार नहीं कर रहा हूं वो मुझे आके घेर लेगा वो उसी चीज से में घेर जाऊँगा जैसे उता आता न आपके दोड के पीछे तो क्या कहा जाता है कि आप खड़े हो जा नहीं ले रहे हैं क्योंकि उसकी बज़े से कभी कोई अच्छा पॉजिशन आप बनाने वाले थे तो उस पॉजिशन में इतनी सी बात थी कि कोई शेर आपके सामने एट परसेंट प्लस था और इसा लगता था क्या पता फिप्टिन परसेंट 20 पर चला जाए इसका तो इस अब अगर आपको पॉजिशन नहीं बनाते हैं और शाम को आपको दिखता है कि आपको चांस में निमिस कर दिया तो हो सकता है इस पच्छावे में अब वहां उपर के लेवल पर आप पोजिशन बना लो लॉस यससे बढ़ते जाते हैं दोस्तों आप हमारे साथ काम करना ज किसी भी इंसान ने वो बुक का पीडिएफ नहीं मंगाया होगा क्योंकि 150 रुपीज में अभी अविलेबल है 100 करोड की चावी और वो आप पढ़ना शुरू करे कई बार लोग बोलते हैं सारी इंग्लिश की विजह से हमको नहीं होगी तो इंग्लिश में भी अविलेबल ह हिंदी में 4 पीडिएफ चुट-चुटी अविलेबल है तो हिंदी इंग्लिश जो भी आप चाहें आप्ट कर सकते लेकिन बहाने बाजी से आप आगे नहीं बढ़ते 100 बहाने बना लो एक कदम आगे नहीं बढ़ोगे लेकिन एक कदम उठालो तो 10 कदम आगे बढ़ने से आपको क्विरोख नहीं सकता इसी मेंटलिटे के साथ अगले वीडियो का अंतजार कीजिए इस सीरीज को आप पसंद कर रहा है ना आपको कोई फिडबेक सजेशन आपको कोई आदेश हो दीजी हम काम करेंगे